हमारे देश की मीडिया भाईया बड़ी गजब है एक एक्जाम में 149th rank लाने वाली जो है उसको मीडिया ने जो है देश की बेटी, महान और पता नहीं क्या-क्या गोशित कर दिया वहीं उसी एक्जाम में rank 2 और rank 3 लाने वाली क्या ये लोग जो है ये देश की बेटिया नहीं है आप जानते होंगे दोस्तों सानिया मिर्जय जो है आजकल सोशल मीडिया पर बहुत च्छाई हुई है इनका rank जो NDA में थाना वो था 149 और इनको अब सब जानते हैं बड़ा महान काम किया अच्छा है वहीं दोस्तों मैं आपको बताओं क्यों उसी exam में rank 2 अब बताए इनका नाम क्या है 149th rank जिसने लाया है उसको सब पहचानते हैं इनका नाम आप नहीं बता पाएंगे 149th rank इनका आया है अभी एरफोस में पाइलेट बनना चाहते है अभी ट्रेनिंग होगी बाद में 3-4 साल लगते हैं उसके बाद यह पाइलेट अगर पास हो पाएंगी तो ट्रेनिंग में तो बन पाएंगी तो 149th rank इनको ने लाया है और इनको अब सब पहचानते है शोचल मीडिया पर इनकी तस्वीर मीडिया जो लागतार डाले जारा डाले जारा देश की बेटी ओ देश की तो भाईया वह एक्जाम जो है उसमें टॉप 10 पहले ranking देखिए कि उस exam में कौन है rank 1 ऑल इंडिया की बात कर रहा हूं में rank 1 जो है वो रुबीन सिंग करके है यह पुरूश है लड़के है यह तो rank 1 इनका आया है यहां ध्यान दीजिए rank 2 और rank 3 पर all इंडिया में कौन है अनुष्का अनिल बोडे यह अनुष्का अनिल नाम है इनका अनुष्का अनिल नाम ह इनका rank 2 वैश्णवी गोडे गोडे और गोडे अलग अलगे बहने नहीं है थोड़ा नाम मिलता जूलता है लेकिन यह बोडे है यह तो इनका rank जो है वो तीन है अब यहां पे जो है सानिया मिर्जा जिनका rank 149 फैंको सब जानते हैं पर भाइया जो इनको है जो rank 2 और 3 लेक ये भी होती तो मीडिया इनकी तस्विर नहीं पहुचा रहा होता आपके पास, सोशल मीडिया पर ये च्छाही होई नहीं होती, देश की बेटी भया ये भी नहीं है, क्योंकि ये आप समझ रहे होंगा कि सानिया मिर्जा जो रैंक 149 ला रही है, तो वो सोचल मीडिया पे चाहिए है जब कि उसी एक्जाम में रैंक दो और रैंक तीन लाने वाली को कोई पहचानता ही नहीं है बताएं दोस्तों ऐसा आप क्यों हो रहा है आप खुद सोचकर बताएं रैंक 149 जो है वो देश की बेटी है रैंक 2 और 3 जो है कोई नहीं पहचानता है क्यों हो रहा है बाद में और यह लोग जो शोर मचा रहें न यह जो शानिया मिर्जा के नाम पे जो लोग सोर मचा रहें और जो लोग अनुषका और वेशनवी का नाम तक नहीं जानते हैं यही लोग हर तरह का ज्यान हमारे जैसे सनातनियों को हर मुद्दे पर देते रहते हैं, खुद यह धर्म के अधार पर फुल भेदभाव करते हैं, पर भर भर के ज्यान हमारे जैसे लोगों को देते हैं.